नमस्कार, बंसल न्यूज के स्पेशल सेगमेंट बोलो बोलो मुंह तो खोलो में आपका बहुत बहुत स्वागत है। मैं हूं आपके साथ पीयूष पारे और आज की इस खास पेशकश में जिस टॉपिक को लेकर हम आपके बीच में मौजूद हैं वो ना सिर्फ मेडिकल साइंस के लिए बल्कि समाज के लिए भी चिंतनीय है। जी हाँ, हम बात करेंगे साइलेंट अटैक की। जी हाँ, इसे आप हार्ट अटैक कहें या फिर साइलेंट अटैक, लगातार युवा साइलेंट अटैक की चपेट में आ रहे हैं और सबसे बड़ी बात, सबसे बड़ी चुनौती ये है कि ये साइलेंट अटैक बताकर नहीं आता है, चंद ही मिलता है। और एक रिपोर्ट है द सेंटर ऑफ हीलिंग की, उस रिसर्च के मुताबिक आ, तकरीबन चौहत्तर प्रतिशत लोग ऐसे हैं जो तनाव से संघर्ष कर रहे हैं। वहीं अट्ठासी प्रतिशत लोग ऐसे भी हैं जो एंजाइटी का शिकार हैं और इन आंकड़ों में युवाओं की संख्या सबसे ज्यादा भी है। लेकिन बदलती लाइफस्टाइल इसके पीछे की वजह है, हमारा खान-पान इसके पीछे की वजह है, वर्क फ्रॉम होम या फिर स्टडी फ्रॉम होम जैसा जो कल्चर कोविड के बाद में यहाँ पर शुरू हुआ है, क्या वो इसके पीछे की वजह है, या फिर युवा जब दिशाहीन हो जाता है, ड्रग एडिक्शन के शिकार में कहीं ना कहीं फंस जाता है, ये तमाम पॉइंट्स हैं। लेकिन आजकल के युवा सोचते क्या? चलिए इस डिस्कशन को आगे बढ़ाते हैं, चर्चा करेंगे, बहुत सारे मुद्दे होंगे और कई पॉइंट्स पर हम लोग युवाओं की राय भी जानेंगे। सुधी, आपसे मैं शुरुआत करूंगा। आ, माइक जरा सुधी तक पहुंचा दीजिए। सुधी, क्या मानती हैं आप, कितना स्ट्रेस के दौर से आजकल का युवा गुजर रहा है? कंपटीशन का दौर है, हमें साबित भी करना है। पहले एक बात होती थी कि हम लोग पढ़ाई करते थे, एजुकेशन जब लेते थे तो उस टाइम इतना कंपटीशन होता नहीं था, लेकिन इस बदलते दौर में, इस आधुनिक युग में कितना कम्पीट का कंपटीशन है यंगस्टर्स के बीच में और उन सब के बीच में किस कितना स्ट्रेस से जो है वो आज का युवा गुजर रहा है?
सर, कंपटीशन तो बहुत ज़्यादा है ही, प्रेशर भी उतना है। जब हम स्कूल के बच्चों की बात करें तो इलेवन ट्वेल्थ में आते ही ऐसा हो जाता है कि हम लोग का कंपटीशन सिर्फ अच्छे मार्क्स का नहीं है, बिल्कुल 95 96 के ऊपर मार्क्स लाने का है, एक दो परसेंटेज का है। और वैसे ही हम जब करियर की भी बात करते हैं तो सिर्फ एक अच्छा करियर अब हमारा वो मतलब युवाओं का एम रहा ही नहीं। अब यही है कि किसी से अच्छा होना चाहिए, पैकेज इतना ज़्यादा होना चाहिए, मतलब बहुत स्पेसिफिक गोल्स के लिए लोग जा रहे हैं। मतलब इसीलिए खुशी भी कम है, क्योंकि इतना स्पेसिफिक जब आप जाओगे तो कुछ ना कुछ तो पीछे छूट ही जाएगा। तो आप इतने मतलब एक जो तय किया है एग्जैक्ट वो तो मिलना पॉसिबल नहीं है, और उसकी स्ट्रेस और प्रेशर में ही तबीयत भी खराब हो रही है, सोना नहीं, टेंशन लेना, स्ट्रेस बढ़ना, ये सब भी बढ़ता जा रहा है।
जी आ, महिमा, आप क्या मानती हैं कितनी चुनौतियां बढ़ी है, क्योंकि कंपटीशन का दौर तो है और इन सब के बीच में युवाओं को खुद को साबित भी करना है। हालांकि ये भी बड़ी बात है, करियर बनाना भी बहुत ज़रूरी है क्योंकि बदलता दौर है, सोसाइटी भी आपको देख रही है, तमाम लोग देख रहे हैं, आपका परिवार आपको देख रहा है, लेकिन इन सब के बीच में युवा कितना पिसता हुआ जा रहा है और यही वजह है कि कहीं ना कहीं जो है उसका खामियाजा कहीं कई बार भुगतना पड़ता है।
सर, असल वजह यही है, जब हम दूसरों के बारे में सोचते हैं तो कहीं ना कहीं हम अपने बारे में सोचना भूल जाते हैं। तो इसमें तनाव का बढ़ना तो स्वाभाविक है। अब जब तनाव बढ़ता है तो उसके पीछे जो वजह रहती है उनको युवाओं को फोकस करना चाहिए उन चीज़ों पे। जैसे हम लोग स्क्रीन पे बहुत ज़्यादा टाइम वेस्ट करते हैं, मतलब जो टेक्नोलॉजी हमें मिली है वो एक बहुत अच्छा उपहार है, पर हम उसका दुरुपयोग कर रहे हैं। उसके बाद में जैसे सुधी ने कहा सक्सेस के पीछे भाग रहे हैं, तो हमें समझना बहुत ज़रूरी है कि एकेडमिक सक्सेस ही ज़रूरी नहीं है। सबसे बड़ी बात है आप एक अच्छे इंसान बने। उसमें बहुत सारी चीज़ें होती है। अब जैसे बिगड़ती लाइफस्टाइल इसका एक बहुत बड़ा रीज़न है। हम रात में दो बजे तक स्क्रॉल कर रहे हैं रील्स, सुबह ग्यारह बजे हम सूरज देख रहे हैं, तो हमारी तो जो लाइफस्टाइल है वो ऐसे ही ख़राब हो गई है। तो सबसे पहले बहुत ज़रूरी है हमें खुद को मेंटेन रखने की। अब यहाँ पे लैक ऑफ कम्युनिकेशन भी आ जाता है। आज ज़रूरत है जब एकांत में जाने की तो लोग अकेलेपन में जा रहे हैं, तो ये एक बहुत बड़ा रीज़न है। दोनों में काफ़ी फ़र्क है और जब हम बड़े होते हैं तो हमें दोनों में फ़र्क करना हम समझ जाते हैं, पर कहीं ना कहीं हम लोग क्या अकेलेपन का शिकार हो जाते हैं, जिससे नेगेटिविटी बहुत बढ़ती है। और जो टेक्नोलॉजी वो नेगेटिविटी को बढ़ाने में बहुत हमारा मतलब फ़ायदा कर रही है, वो ज़्यादा से ज़्यादा हमारी नेगेटिविटी के साइड हमें फोकस करवा रही है। तो मुझे लगता है जो टेक्नोलॉजी का गलत उपयोग हो रहा है ये बहुत बड़ा रीज़न है। और उसके साथ में यूथ में आजकल ऐसा है कि हमें कूल बनना है, पर एक्चुअली में हम लोग कूल बनने के चक्कर में फूल बन रहे हैं। जैसे ड्रग्स का लेना, स्मोकिंग करना, ये सब कूल हैबिट्स नहीं है, ये हमारी ही बॉडी को मतलब अनहेल्थी बना रही है। तो इन सब पे फोकस करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है।
चलिए सौरभ, आप क्या मानते हैं कहाँ पर अभी कमियां हैं? खासतौर पर यंगस्टर्स बहुत दौड़ रहा है, दिन भर दौड़ना दौड़ना भागना, करियर को लेकर बड़ा टेंशन में भी है। इस बीच में हमने देखा कि कई बार दिशाहीन ड्रग्स में की शिकार का शिकार हो जाता है। तो ये चीज़ें कहीं कितनी चुनौती बनती जा रही है?
और सर मैं कहना चाहूँगा कि सर मतलब हम अपने घर में हैं, माँ बाप को हमसे उम्मीद है सर, वो लोग तो स्ट्रेस देंगे ही हमको, उतना नहीं देते पर देते ही है वो लोग।
एक फोर्स होता है सोसाइटी का कहीं ना कहीं।
हाँ सर, फोर्स तो होता है, क्योंकि सर बच, वो लोग अपने दूसरे बच्चों को देखते हैं कि इनका बच्चा आगे बढ़ गया है, हमारा बच्चा घर में ही है।
जी।
पर सर एक एज होती है, अपने हिसाब से ही आगे बढ़ता है इंसान कोई भी। और सर मैं बोलना चाहूँगा कि आजकल का जो युवा है सर, पढ़ाई कम कर रहा है और सर बाहर ज़्यादा ध्यान देता है। सर आज हमारा इंदौर जो है एजुकेशन हब बनने जा रहा है एमपी का, तो सर यहाँ पर आप देख रहे हो जो 90 परसेंट लोग हैं सर वो पढ़ाई के पीछे नहीं जाते। सर मतलब बुरा लगेगा सबको, पर लव अफेयर्स, लड़कियाँ, बॉयज़ जो भी है, क्लब वगैरह सब सभी इसमें घूमते रहते हैं।
तो ये क्लब कल्चर का भी कहीं ना कहीं दुष्परिणाम आपको लगता है?
हाँ। और सर योगा करना चाहिए सुबह, जो अपने हार्ट वगैरह जो इसके लिए अटैक वगैरह के लिए बोल रहे हैं सब, इसलिए।
चलिए नरेश, आप मॉडलिंग में अपना करियर बना, बनाने की तरफ आगे बढ़ रहे हैं, लेकिन हमने देखा है कि कई बार मॉडलिंग के चक्कर में आप बॉडी बिल्डिंग बनाते हैं, जिम में पसीना बहाते हैं, कई बार इस तरीके के आप जो है वो चीज़ें खाते हैं कि जिससे कहीं ना कहीं आपकी बॉडी पर उसका नेगेटिव इम्पैक्ट पड़ता है। तो ये एक बड़ी चुनौती है आपको लगता है, क्योंकि मॉडलिंग की दुनिया में भी हमने देखा है कि इन सब चीज़ों के बहुत दुष्प्रभाव देखने को मिले हैं।
सर मैं ये बोलना चाहता हूँ कि जो आजकल की युवा पीढ़ी है ना, वो काफ़ी कम उम्र में सक्सेस पाना चाहती है, इसके लिए सब कुछ हो रहा है।
जी।
काफ़ी कम उम्र में लाइक अठारह साल की उम्र में उन्हें सक्सेस चाहिए, क्योंकि सारी रिसोर्सेस उन्हें चाहिए। इंस्टाग्राम पे जैसे इंस्टाग्राम है, मॉडलिंग के लिए जो भी जाना जाता है। और रही बात मेरे करियर की, मैं मेरे खुद की लाइफ एग्जांपल दे सकता हूँ आपको कि अ, मैं भी कुछ अ, समय के लिए जब कोविड था तब मैंने काफ़ी ज़्यादा टाइम वेस्ट किया था फ़ोन में वगैरह, तो उससे मेंटल हेल्थ पे असर गिरता है। तो मेंटल हेल्थ पे असर गिरने के बाद वो बंदा, वो आ, कोई भी व्यक्ति काफ़ी ज़्यादा डिप्रेस्ड हो जाता है, किसी से बात नहीं कर सकता है, किसी से बात करता है तो उसकी बात कोई समझता नहीं है, वो काफ़ी अकेला हो जाता है। तो अकेलेपन में उनका साथ देता है नशा, जो कि काफ़ी गंदी चीज़ है, जो गलत ट्रैक में जा रहा होता है कोई व्यक्ति और उसको कोई व्यक्ति आके बोल दे कि नशा करेगा तो तेरी स्ट्रेस फ्री लाइफ हो जाएगी, तो वो चीज़ बहुत गलत है। उस समय हमें समझना चाहिए कि हमें ये चीज़ नहीं करनी है, हमें बस हमारे गोल पे फोकस करना है, बट कोई करता नहीं है। और रही बात जैसे आपने बोला कि मॉडलिंग करने के वक्त आप जिम जिम करते हो, उससे पर्सनालिटी अच्छी होती है, ठीक है, ये बात मैं मानता हूँ कि आप किसी फील्ड में जाना चाहते हो मॉडलिंग में या फिर करियर बनाना चाहते हो फिटनेस फील्ड में, तो आपको वर्कआउट वगैरह करना चाहिए।
जी। हम्म, हम्म।
ज़रूरी नहीं है आपको जिम जाना चाहिए, बट योगा करिए जिससे आपकी बॉडी फ्री रहे, स्ट्रेस फ्री रहे। तो जिम में जाते मैं कोच रह चुका हूँ, तो मुझे काफ़ी ज़्यादा क्लाइंट्स मिले थे मुझे जो काफ़ी जल्दी प्रोग्रेस चाहते थे, वो स्टेरॉइड्स के द्वारा उनको मील्स डाइट में वो लोग बहुत काफ़ी चीज़ें लेते थे जो नहीं लेनी चाहिए। तो वही ना कि वो लोग सुनते नहीं, उनको स्पीड रिजल्ट चाहिए, पर उनको ये चीज़ पता नहीं जितना इन्वेस्ट करेंगे और जितना टाइम देंगे बॉडी में उतने ज़्यादा अच्छे रिजल्ट्स आएंगे। जितने कम टाइम में ज़्यादा रिजल्ट्स दिखेंगे ना तो वो जल्दी ही ख़त्म हो जाएंगे और काफ़ी डिसएडवांटेज।
तो हमने कई कई बार ऐसे नरेश वीडियो भी देखे हैं कि बहुत देर तक कोई व्यक्ति जिम कर रहा है, सीसीटीवी फुटेजेस भी आपने सामने देखे होंगे, और तुरंत ही कुछ ही चंद मिनटों में वहीं पर गिर पड़ता और उसी वक्त कहीं ना कहीं उनकी सांसें वहीं खत्म हो जाती हैं।
सर बात ये रहती है कि काफ़ी जो साइंटिफिकली प्रूव्ड है, डेढ़ घंटे से ज़्यादा जिम नहीं कर सकते। Actually forty five minutes are more than enough और fifteen twenty minutes are like cardio. तो ये काफ़ी एक्सट्रीम लेवल हो जाता है। तो कुछ लोग ऐसे होते हैं सर कि वो लोग सोचते हैं कि अभी मैं दो बार और एक्स्ट्रा मारूंगा सेट्स तो उससे ज़्यादा पंप दिखेगा।
अच्छा, यंगस्टर्स में कितना इसका और क्रेज देखने को मिल रहा है बॉडी बिल्डिंग का?
मेरे मेरी मान्यता से सर कोविड से पहले कुछ नहीं था क्रेज, जैसे कोविड ख़त्म हुआ बहुत ज़्यादा जो प्रोटीन आपको कोविड से पहले 2000 में मिलता था वही प्रोटीन आपको अभी 6000 में मिलता है।
काफ़ी ज़्यादा ये जो हाइप बढ़ा है ना फिटनेस फील्ड में, काफ़ी ज़्यादा हाइप बढ़ा है। और जिम के मुकाबले ऑल ओवर इंडिया में काफ़ी ज़्यादा जिम खुले हैं रैपिड कोविड के बाद, जो कि हाँ।
जी जी। चलिए वंश, आपसे मैं जानना चाहूँगा, तो लैक ऑफ कम्युनिकेशन यानी कि कम्युनिकेशन की जो कमी है, संवाद की जो कमी है, चाहे फ्रेंड सर्कल्स हो, हमारा फैमिली हो, वो भी एक बड़ा रीज़न आप मानते हैं, किस तरीके से देखते हैं?
जी सर, एक्चुअली में सर सबसे मेन प्रॉब्लम जो होती है वो कम्युनिकेशन की होती है। जब आप किसी से संवाद करते हैं, तरीके से संवाद करते हैं, तो सर अ, सारी जो प्रॉब्लम्स है वो एक बार में ही ख़त्म हो जाती है।
जी जी।
तो सर क्या होता है कि जब आपकी फैमिलीज, इंडियन फैमिली जो है सर, वो शुरू से ही कम्युनिकेशन में थोड़ा सा पीछे रही है, क्योंकि वो अपने बच्चों से अ, उस तरीके से कम्युनिकेट नहीं कर पाती है।
क्योंकि पहले तो ये दौर नहीं था, पहले तो जो है वो एक ही साथ बैठकर परिवार में चर्चाएं होती थी।
जी सर, वो पहले होता था, बाकी जब से स्मार्टफोन्स आए हैं, जब से अ, जो फैमिलीज़ है जो सोचती है कि हम अपने बच्चों के लिए ज़्यादा ज़्यादा करें, तो वो सर ज़्यादा इन्वेस्ट करती है, टाइम इन्वेस्ट करती है अपने ऑफिसेज में, तो वो कम्युनिकेशन का प्रॉब्लम आता है सर।
जी।
और एक्चुअली में क्या होता है सर, अ, एक और प्रॉब्लम है कि आजकल के जो बच्चे हैं उनको खुशी नहीं मिलती है। उन वो वजह सर ये है कि आज के टाइम पे एक्सप्लोर जो है बच्चे बहुत कम करते हैं चीज़ों को, ठीक है, खुद को एक्सप्लोर करना और ये चीज़ें कम करते हैं।
क्या क्या वजह है लेकिन?
आजकल बच्चे सिर्फ एक चीज़ में फंसे हुए हैं, वो है कंटेंट क्रिएशन, कि हमको कंटेंट क्रिएटर जो वो देख रहे हैं, जिनको उस चीज़ में पैसा दिख रहा है बस वही। आजकल के टाइम पे आपको आर्ट नहीं दिखेगा, ज़्यादा बच्चे आर्ट नहीं करते हैं सर। आजकल कोई नहीं बनना चाहता है सर डॉक्टर, साइंटिस्ट, सब बच्चे बचपन से मोबाइल ले लेते हैं, कंटेंट क्रिएटर्स को देखते हैं और सबको कंटेंट क्रिएटर बनना है। तो सर पहले क्या होता था कि लोग उन जब खुद को एक्सप्लोर करते थे, वो अलग अलग चीज़ें देखते थे कि कहाँ पे क्या होता है, किस फील्ड में क्या होता है, तो उनको खुशी मिलती थी एक अलग कि कहाँ पे क्या हो रहा है। और आजकल के टाइम पे बस वो एक ही जगह पे सीमित है, मतलब कुएं के मेंढक जो बोलते हैं ना सर, वो बन गए। उनको बस कंटेंट क्रिएशन से ही मतलब है और वो वही देखते हैं, बस वहीं पे रह गई है दुनिया।
तो मोबाइल पर सिमट कर रह गई दुनिया, आपको लगता है?
तो सर उस कारण से क्या है, एक्सप्लोर नहीं कर पाते। और एक्सप्लोर जब आप करते हैं ना सर, तो आपके लिए जो दुनिया है ना, एक समय धीरे चलता है। जैसे आप बचपन में देखते हैं कि आपको समय जो है एक एक हफ्ता बहुत लंबा लगता था कि अरे ये दिन आज कब आएगा, संडे कब आएगा, और आजकल दो दो हफ्ते बीत जाते हैं, पता ही नहीं चलता है। तो सर जब आप एक्सप्लोर करते हैं ना, जब आप छोटे रहते हैं तो आप चीज़ें कम देखते हैं और आप तब एक्सप्लोर करते हैं, तो उसके हिसाब से समय कम चलता है और खुशियाँ ज़्यादा मिलती है। और आजकल के टाइम पर सर समय कम हो गया है लोगों के लिए, क्योंकि वो एक्सप्लोर करना ही नहीं चाहते। जब आप एक्सप्लोर करेंगे सर तो अपने आप खुशी मिलेगी।
जी। चलिए सुधी, आपकी तरफ मैं बढ़ूंगा। आ, आपने कहा है कि बहुत पीछे छूटती जा रही है ज़िंदगी और कंपटीशन में हम लोग भागदौड़ कर रहे हैं। क्या कुछ बदलता हुआ दौर ये मैसेज दे रहा है सुधी, और हमें आने वाले युवाओं को क्या कुछ करने की ज़रूरत है आप, आपके हिसाब से कि सही दिशा में कहीं ना कहीं वो आगे बढ़ पाए और स्ट्रेस फ्री लाइफ के साथ साथ में अपने करियर को लेकर भी फोकस हो पाए?
सर मुझे ऐसा लगता है कि कहीं ना कहीं आजकल के युवा थोड़ा वेस्टर्न कल्चर से ज़्यादा प्रभावित होने लग गए हैं। फॉरेन में जो चल रहा है वो सब करना चाहते हैं। जैसा कि आजकल एक टर्म बहुत ज़्यादा चल रही है प्राइवेसी, तो उसे यूज़ तो सबको ही करना शुरू कर दिए, पर उसका मतलब किसी ने भी नहीं समझा है। जैसा कि अभी डिस्कस कर रहे थे कि फैमिली से क्यों इतनी दूसरी दूरी बनती जा रही है, तो फैमिली से सबको प्राइवेसी चाहिए, सबको ऐसा लगता है कि मेरी लाइफ जो है वो फैमिली से अलग है, उन लोग के साथ टाइम बिताना ये सब जो है वो बोरिंग चीज़ है, वो सब क्यों करूँ। जैसे कि मीम्स वगैरह भी चलता रहता है कि घर वालों से तो बात ही नहीं हो रही है। और जबकि हम ये देखें कि सोशल मीडिया जो है उस पर हम एक्टिव होने की बात करें तो उस पर भी हम एक्टिव तो है, लेकिन वहाँ पे कम्युनिकेट नहीं कर रहे हैं, वहाँ पे भी सिर्फ कंपटीशन ही कर रहे हैं कि कौन सी फोटोज जो है उससे मेरी रेपुटेशन अच्छी बनेगी, क्या मैं पोस्ट करूँगा।
तो वहाँ भी कंपटीशन का भाव है।
जी, वहाँ पे भी हम मतलब सोशलाइज नहीं कर रहे हैं लोगों से कि हम दोस्त बनाने के लिए उसे यूज़ कर रहे हैं या कुछ सीखने के लिए, जानने के लिए यूज़ कर रहे हैं।
<laughs>
वहाँ पे भी कंपटीशन शुरू हो गया है कि किसका अकाउंट ज़्यादा अच्छा है, कौन पोस्ट ज़्यादा अच्छी करता है, कौन पोस्ट ज़्यादा करता है। तो हर चीज़ में हम कंपटीशन ही डालना चाह रहे हैं।
चलिए महिमा, आप क्या मानती हैं कि हमने एक तस्वीर देखी थी, आ, मैं आपको तारीख भी बता दूं, 17 जनवरी, रिसेंट कुछ ही दिनों पुराना मामला है। एक स्टूडेंट तैयारी कर रहा है क्लासरूम के अंदर और वहीं पर अचानक जो है वो टेबल पर गिर जाता है और कुछ ही मिनटों में कहीं ना कहीं यहाँ पर आ, उसकी लाइफ ख़त्म हो जाती है। ये जो कंपटीशन कॉम्पिटिटिव एग्ज़ाम्स का लोड है, करियर के लिए फोकस्ड होने का एक लोड है, आपको सोसाइटी के सामने खुद को साबित करना है या फिर आप वैसा माइंडसेट कर लेते हैं, तो ये एक बड़ी कहीं ना कहीं चुनौती है यंगस्टर्स के सामने, आप मानती हैं?
जी सर, ये बहुत बड़ी चुनौती है और सबसे मेन इशू यही है कि फेलियर को हर कोई स्वीकार नहीं करना चाहता, जबकि फेलियर तो आपको बहुत कुछ सिखा के जाता है। सक्सेस आपको एक बार मिलेगी पर फेलियर आपको सौ बार भी मिल रहा है तो सौ बार आपको नई चीज़ सिखा के जा रहा है। और फिर उसके बाद में सर दूसरी चीज़, जैसे फिज़िकल एक्टिविटी की बात की थी, तो फिज़िकल एक्टिविटी पे फोकस अगर यूथ कर भी रहा है तो इस तरीके से कर रहा है कि फिटनेस, जैसे कि नरेश ने कहा, एक ही दिन में मतलब हमें अपनी बॉडी को बहुत अच्छे से बनाना है।
जी, बॉडी बनाना है। जी
तो जैसे नरेश ने बोला समय देने की बहुत ज़रूरत है, तो यूथ को थोड़ा जो टाइम मैनेजमेंट है उस पर फोकस करने की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है। और जो स्टूडेंट्स प्रिपरेशंस करते हैं उनमें नींद की बहुत कमी रहती है, तो एक जो प्रॉपर लाइफस्टाइल है उसको फॉलो करने की भी ज़रूरत है। जैसे सौरभ ने कहा तो बाकायदा उन्हें योगा करना चाहिए, प्राणायाम करना चाहिए। इसी के बीच में एक पॉइंट ये भी है कि जब हम पूरा ही पढ़ाई पे फोकस करते हैं तो कई बार ये भी देखा जाता है कुछ स्टूडेंट्स लगातार सिर्फ पढ़ाई ही करते रहते हैं, सिटिंग पोजीशन एक है तो वो उसी में बैठे हैं, और जबकि ये कहा जाता है कि एक प्रॉपर इंटरवल के बाद आपको थोड़ा आपकी बॉडी को रिलैक्स देना चाहिए। उसके बाद में सर आजकल जो हमारा फूड का सिस्टम है वो भी बहुत ख़राब हो चुका है।
जी बिल्कुल सही बात, जंक फूड है।
जंक फूड जो है और जो भी मसालेदार खाना, मतलब आधा कच्चा आधा पक्का इस टाइप का जो खाना है, तो उसको भी थोड़ा सा इग्नोर करें तो मुझे लगता है उनकी लाइफस्टाइल थोड़ी और बेहतर हो सकती है।
जी चलिए, आप में से कितने लोग आउटसाइडर हैं, मतलब जो बाहर से यहाँ कर? सौरभ चलिए मैं आपसे बात करूंगा।
कितनी चैलेंजेस है, ये भी एक बड़ा चैलेंज है। आप घर से दूर रहते हैं तो ये भी एक बहुत बड़ी चुनौती हो जाती है कि आपको परिवार से दूर भी रहना है, परिवार के लोग वहाँ चिंता कर रहे हैं कि क्या कुछ कर रहे हैं सौरभ, कितना दिन में पढ़ाई कर पाते हैं, कौन से दोस्त दोस्त हैं, कौन सा फ्रेंड सर्कल है। ये भी एक कहीं ना कहीं एक स्टूडेंट के लिए एक बहुत बड़ा आपको लगता है चैलेंज है।
हाँ सर, आ, मैं नागपुर से हूँ।
जी।
हाँ सर, मैं यहाँ पर सेज में पढ़ने आया था। सर मैं छः महीना हॉस्टल में रहा। सर छः महीना हॉस्टल का खाना जो था सर, वहाँ पर कई सारे मैंने पैनिक अटैक्स देखे जो स्ट्रेस के वजह से थे, खाने के वजह से थे। मतलब सर मैं डिफेम नहीं कर रहा हूँ कॉलेज को, उनके खाने की वजह से बोल रहा हूँ।
जी जी जी। हम्म,
सर जो मेस का जो खाना होता है सर, सभी लोग नहीं खा पाते मेस का खाना।
हम्म।
सर
जी जी।
सर जो मसालेदार खाना हम खा के आते हैं घर से, जैसे फर्स्ट ईयर का जो स्टूडेंट है पहले हॉस्टल में जाता है, हॉस्टल में जाता है एक महीना दो महीना वो हमेशा बीमार ही रहता है, क्योंकि सर वो अडाप्ट मतलब अडाप्ट नहीं कर पाता वो चीज़ों को, वो माहौल को। क्योंकि सर हम जो घर में अपना बेड चाहते हैं, टीवी चाहते हैं, सब कुछ चाहते हैं, वो हॉस्टल में नहीं मिलता सर। रूम शेयर करने होते हैं, वार्डन की बात सुननी पड़ती है, रात में बाहर जाओ अंदर आओ, कॉलेज की बात सुनो, फिर डीन की बात सुनो, एचओडी की बात सुनो, फैकल्टी की बात सुनो। सर तो ऐसे इसमें सर स्ट्रेस बहुत आ जाता है बच्चों को।
चलिए, स्ट्रेस बहुत है।
हाँ।
और आपकी <laughs> बात को सुनने के बाद में मुझे आ, वही गाना याद आ रहा कि सारी उम्र हम मर मर के जी लिए, कुछ तो अब हमें जीने दो जीने दो।
मर मर के जी लिए, एक पल तो अब हमें जीने दो, जीने दो।
<laughs> चलिए प्रेरणा, आप क्या मानती हैं आजकल के इस दौर में सबसे बड़ी बात यही है कि जैसा सौरभ बता रहे हैं कि फैमिली से आप दूर भी हैं और वहाँ पर एक टेंशन है कि आप वहाँ कैसे रह रहे हैं। और एक चीज़ और हम लोग देख रहे हैं कि अब कॉलेज कैंपस वैसे रह नहीं गए हैं। पहले डिस्कशन होता था, एजुकेशन को लेकर होता था, एक फैमिली डिस्कशन भी होता था दोस्तों के बीच में, वो डिस्कशन भी अब कम हुआ है। अब तो कंपटीशन की बात ज़्यादा होने लगी। आपको लगता है आप लोग जब इस चीज़ को महसूस करते हैं कॉलेज कैंपस की, वो अब डिस्कशन का टॉपिक बदल गया, मुझे ऐसा लगता है। पहले फैमिली टर्म्स भी होते थे, एक फ्रेंड्स के बीच में जो बॉन्डिंग होती थी, लेकिन अब वो बहुत कुछ बदल चुका है।
सर मैं इस बात को शुरू करना चाहूँगी हमारे स्कूल टाइम से।
जी।
हम जब भी जब छोटे रहते हैं या स्कूल टाइम में रहते हैं तो ना हमने बहुतों से सुना होगा, मतलब अब बड़े होके हम सुनते हैं कि जो स्कूल टाइम की फ्रेंडशिप रहती है वो ज़्यादा स्पेशल रहती है और ज़्यादा अलग बॉन्ड क्रिएट करती है। तो कहीं ना कहीं हम देखेंगे कि ना जो कॉलेज टाइम आते आते तक जो स्टूडेंट बच्चे रहते हैं या जो युवा है हमारा, वो ना मतलब कहीं ना कहीं ना जो दोस्त रहते हैं ना वो फेक टाइप कह सकते हो जाते हैं, या फिर ना अपनी एक रेपुटेशन जो होती है ना मेंटेन करने की कोशिश करते हैं अपने दोस्तों के सामने, अरे ये तो वैसा है, हम तो वैसे हैं। तो कहीं ना कहीं ना वो जो नया इन्वायरमेंट, जब उसको स्कूल से निकल के एक नया इन्वायरमेंट मिलता है तो वो अपने दोस्तों से, नए लोगों से कनेक्ट नहीं हो पाता है कहीं ना कहीं हम देखें तो। तो ना जब वो कनेक्ट नहीं हो पाता है तो ऑब्वियस सी बात है वो अपने मन की बात ढंग से शेयर नहीं कर पाएगा। अपनी फैमिली जो वो ऐसा सोचता है, कहीं हम देखते हैं कई बार कि ना जैसे आ, बोला जाता है कि बच्चे ना अगर घर पे परेशान हैं तो वो कॉलेज जा रहे हैं और कॉलेज में परेशान है तो वापस घर आ रहे हैं, तो वो एक जगह स्टेबल नहीं हो पा रहे हैं, अपने माइंड को स्टेबल नहीं कर पा रहे, वो कनेक्टिविटी नहीं ढूंढ पा रहे हैं कहीं ना कहीं।
चलिए, नरेश, क्या आप मानते हैं कितना ये एक जो कम्युनिकेशन गैप हुआ है और जो फ्रेंड सर्कल बदला है, मुझे लगता है कि वो भी कहीं ना कहीं स्ट्रेस की वजह बन रहा है कि आप जब फ्रेंड से बात करते हैं तो कोई फ्रेंड ये कहता है अरे यार अब तो पढ़ाई करनी है, मार्क्स अच्छे लाना है, टॉप करना है, प्रेशर है, तो वो वो जो प्रेशर फ्रेंड का है या आप उसको देखकर खुद में वो कहीं ना कहीं बदलाव देखते हैं। और या तो आप बॉडी बिल्डिंग की बात करें, आप मॉडलिंग की दुनिया से आते हैं, आपने कहा कि आप कोच भी रह चुके हैं जिम में, तो उस दौरान भी कहीं ना कहीं यही कंपटीशन की भावना आप बढ़ने लगी आपको लगता है?
सर बात क्या होती है कि मैं ये मानता हूँ कि आजकल के जो युवा है ना, वो कॉपी करना ज़्यादा पसंद करते हैं कि कोई व्यक्ति अगर मॉडलिंग में जा रहा है तो उसको फेम मिल रही है तो लोग उसके पीछे जाएंगे, वो भी अट्रैक्ट होके वो भी मॉडलिंग में जाएंगे।
जी, अट्रैक्ट होता है,
उनको ये चीज़ पता नहीं है कि मॉडलिंग में काफ़ी चीज़ें होती है। अब मैं मॉडलिंग में जा रहा हूँ तो मुझे इंटरेस्ट है काफ़ी सालों से, ऐसी बात नहीं है कि मैंने किसी के भरोसे में गया हूँ, किसी को देख के मैं अट्रैक्ट नहीं हुआ, मुझे स्टार्टिंग से इंटरेस्ट था ये चीज़ में, हॉबी थी मेरी ये चीज़, तो मैं गया हूँ। तो मेरे पीछे पीछे कोई और लोग आएगा ना तो उनको ये चीज़ समझनी पड़ेगी कि उनके पास जो जो चीज़ें मॉडलिंग में रिक्वायर्ड होती है वो चीज़ें हैं तो आओ, कोई दिक्कत नहीं है। तो ये चीज़ें होती है कि कॉपी करना ज़्यादा पसंद करते हैं लोग आजकल की दुनिया में, जहाँ उनको जल्दी स्वाद मिलता है वहाँ चलने जा चले जाते बहते जाते हैं। और रही बात की परिवार परिवार के साथ कनेक्ट होना वगैरह वगैरह, तो परिवार के साथ अपने पेरेंट्स जो रहते हैं वो दूसरों को देख के, दूसरों के पेरेंट्स को देख के उनका बच्चा आईएएस बन गया हो गया, तो उनके थ्रू हमें बोलते हैं कि तू भी आईएएस बन, तो उनके फोर्स में आके हम तैयारी करते हैं आईएएस सीए वगैरह बनने की। वरना हमारा जो पर्सनली स्टूडेंट्स का जो हॉबी रहती है ना वो कभी पूछी नहीं जाती। हालांकि आजकल के ज़माने में पेरेंट्स कोशिश करते हैं दोस्त बनने की और वो पूछते हैं, कम्युनिकेट करने की कोशिश करते हैं।
कम्युनिकेट करने की कोशिशें होती है जी,
और आजकल के जमा अभी के दौर में काफ़ी हद तक अच्छी चीज़ें हो रही है कि पेरेंट्स पूछते हैं कि बेटा तुझे किस चीज़ में इंटरेस्ट है। और पहले के टाइम में कैसा सीन था कि तुझे डॉक्टर बनना है, इंजीनियर बनना है, हमारी क्रिकेटर, वॉलीबॉल, मतलब कोई भी स्पोर्ट्स प्लेयर में नहीं जाना तुझे, स्टडी में जाना है, पढ़ेगा लिखेगा तो होगा कामयाब समथिंग, ठीक है। तो ये चीज़ होती है, पर आज के टाइम में बहुत चेंजेस आ रहे हैं। और रही बात की कम्युनिकेशन की, स्ट्रेस बहुत रहता है, लोग पूरे दिन जो तैयारी कर रहे हैं आईएएस वगैरह की, पूरे दिन पढ़ना पड़ता है उनको यूपीएससी क्लियर करने के लिए। उनको पढ़ना इसलिए पड़ता है, उनको पढ़ाई कम, भले ही सिलेबस कम हो, पर उनके पास सोसाइटी का बर्डन होता है, पेरेंट्स का बर्डन होता है। उनको ये दिक्कत होती है कि अगर मैं फेल हो गया तो सोसाइटी मेरे पेरेंट्स को किस नज़र से देखेगी, मुझे किस नज़र से देखेगी, वो चीज़ नहीं मायने रखती है।
वो आपका आपका करियर पहले ही डिसाइड हो जाता है।
पहले डिसाइड कि मेरे अगर मैं सक्सेस हो गया तो मेरे पेरेंट्स प्राउड होंगे, अगर मैं फेल हो गया तो मेरे पेरेंट्स को दिक्कत होगी। तो जो सुसाइड करते हैं, जो हार्ट अटैक होता है, वो स्ट्रेस उनके लिए नहीं होता है, उनके पेरेंट्स के लिए होता है होना कि अगर मैं नहीं कर पाया ना तो मेरे पेरेंट्स किस मुंह से देखेंगे, किस दुनिया को किस नज़र से देखेंगे, वो
ये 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 बहुत बड़ी मुझे लगता है बात आपने कही। चलिए वंश, आप क्या मानते हैं, कितना आप इससे वाकिफ़ हैं कि ये एक चैलेंज है अभी सोसाइटी के सामने कि आपको आपका करियर पहले ही सेट है, पहले ही सोसाइटी सेट कर देती है, या तो पेरेंट्स करते हैं या फिर जो हमारी सोसाइटी से जुड़े हुए लोग हैं।
ये चीज़।
जी सर, ये जो चीज़ है मैंने फेस कर रखी है।
जी जी।
एक्चुअली मैं जब मैंने ट्वेल्थ पास आउट करी थी सर, मैं एक बहुत ही ब्रिलियंट स्टूडेंट नहीं था, मैं एक एवरेज स्टूडेंट था।
जी।
तो मेरे फादर ये चाहते थे कि यार एक काम कर, तू आईटीआई कर ले, क्योंकि उस टाइम पे लॉकडाउन भी लग गया था और मेरे पिताजी भी फ्री ही थे उस टाइम पे, तो उनको बहुत ज़्यादा टेंशन थी मेरी, क्योंकि उस टाइम पे मैं भी कुछ नहीं कर रहा था, मैं घर पे ही था। तो मैं थोड़ा बहुत आर्ट करता था, तो उनको इतना इंटरेस्ट था नहीं आर्ट में। तो उन्होंने बोला था एक काम कर, मैं तेरा आईटीआई करवा देता हूँ, तेरी जॉब तो फिक्स्ड है, बोले मेरे बहुत सारे पहचान के हैं, बोले फिक्स्ड है तेरा, कुछ प्रॉब्लम नहीं आएगी। तो सर ये चीज़ मैंने फेस कर रखी है और ये चीज़ मुझे बहुत उस टाइम पे बुरी भी लगी थी कि आप पहले से ही फिक्स कर रहे हो, मुझसे तो पूछो। मुझे जर्नलिज्म करना था, मुझे एंकर बनना था। तो सर ये चीज़ मैंने जब करी तो मुझे मतलब एक जब खुद एक्सपीरियंस करते हो आप ये चीज़ कि आपको ज़बरदस्ती कुछ चीज़ करने को बोला जा रहा है, तो सर वो बहुत ज़्यादा लोड रहता है। तब मैं उस टाइम पे सोच रहा था कि यार आ, क्या करूँ, एक काम करता हूँ, मैं बोल दूँगा कि फेल हो गया, मैं पेपर नहीं देता हूँ, ऐसा कुछ। तो सर ये प्रॉब्लम जो है ना उस टाइम पे बहुत ज़्यादा स्ट्रेस देती है, भले आप कोई सी भी उम्र में हो, अगर आपको ज़बरदस्ती कुछ कराया जाएगा ना, आप भले छोटे भी हो, आप नहीं करोगे वो, और आपको बहुत बुरा लगता है। तो सर ये चीज़ जब पर्सनल एक्सपीरियंस से आप फेस करते हो तो सर ये चीज़ पक्की है कि स्ट्रेस होना होना है। अब उस टाइम पे आप इस चीज़ को कैसे टैकल करते हो, आप खुद की चीज़ें कैसे बताते हो, कैसे एक्सप्लेन करते हो कि मैं क्या करना चाहता हूँ। उस टाइम पे मैंने अच्छे से एक्सप्लेन करा तो आज मैं जर्नलिज्म कर पा रहा हूँ। तो सर ये चीज़ जो है कम्युनिकेशन वाली, ये इसमें आपके हेल्प जो है वो आपके सिबलिंग्स भी करते हैं। मेरे जो बड़े भैया हैं उन्होंने बहुत ज़्यादा हेल्प करी कि जर्नलिज्म अच्छा कोर्स है, ये वो कॉलेज विजिट कराया। तो सर वो कम्युनिकेशन को आपको खुद ही फील करना पड़ता है। अगर कम्युनिकेशन गैप आ रहा है आपके फैमिली में तो आपको खुद को ही फील करना पड़ेगा, उसके लिए कोई एक्स्ट्रा कोई आपकी हेल्प नहीं करेगा। तो सर ये जो चीज़ें हैं ये आपको खुद को ही टेकल करनी पड़ती है मैच्योरिटी के साथ, तो सर आप खुश रह सकते हो।
चलिए, ये बहुत बड़ी बात है। और आज की इस पैनल डिस्कशन में हमने देखा है तमाम जो यंगस्टर्स हैं आ, उनका यही कहना है कि स्ट्रेस बहुत है और सबसे महत्वपूर्ण बात यही है कि भागदौड़ भरी भरी ज़िंदगी है, कंपटीशन का ये दौर है, ये उस दौर में हम लोग जी रहे हैं जहाँ पर हर तरफ आप पर नज़रें हैं। एक तरफ सोसाइटी आप पर फोकस करे हुए बैठी हुई है कि आप क्या कुछ कर रहे हैं, पेरेंट्स के अपने अलग एम हैं आपको लेकर, लेकिन इन सब के बीच में आप क्या करना चाहते हैं, आपकी लाइफ का गोल क्या है, आपके लाइफ का लक्ष्य क्या है और उसके लिए आप कितने तत्पर हैं, कितने ईमानदार हैं, ये भी बहुत महत्वपूर्ण बात है। और जहाँ तक कम्युनिकेशन गैप की बात जो स्टूडेंट्स कह रहे हैं, तो आप बेहतर तरीके से अपने गोल्स को जब समझा पाएंगे अपने पेरेंट्स से, अपने साथ साथियों से, अपने परिवार से, तो मुझे लगता है कि वे बेहतर कहीं ना कहीं आपको मार्गदर्शन भी देंगे और आपके लक्ष्य की तरफ आपको आगे बढ़ने के लिए प्रेरित भी करेंगे। हालांकि तनाव बहुत है, लेकिन इन तनाव से दूर भी होना है, अपने लक्ष्य के प्रति और आगे बढ़ना भी है। यही कहीं ना कहीं आज के युवाओं को समझने की ज़रूरत है। फिलहाल हमारी खास पेशकश में इतना ही। अगली बार फिर हाजिर होंगे बोलो बोलो मुंह तो खोलो के स्पेशल सेगमेंट में, नए टॉपिक के साथ में, नई युवाओं की टोली के साथ में। फिलहाल हमें दीजिए इजाज़त। नमस्कार।